तो आगे कर औषधीय पौधा है सतावर। सतावर लगिन माटी और जलवायु कैसन रहे चाहिए। उसन जलवायु इकर ले बेस मानल जाए जहाँ कर तापमान 10 से 35 डिग्री सेल्सियस और एक बरिस में बरसाइत 200 सेंटीमीटर तक हो। माटी रहे चाहिए बलुई, दोमट या कि लाल माटी या कि चिकन माटी, जेकर से बढ़िया पानी निसेक सके। इकर उन्नत प्रभेद जे एस एक, बिहिन दर 12 किलोग्राम प्रति हेक्टर। लगाए कर बेरा है यदि नर्सरी में रोरे लगा थी तो जून से जुलाई में लगाए देख चाहिए। यदि खेत में लगा थी तो जुलाई से अगस्त में लगा देले बहुत बढ़िया रही। अब लगाए कर दूरी कैसन रहे चाहिए? लगाए कर दूरी रखो 60 सेंटीमीटर से 60 सेंटीमीटर। इतना करल बादे यदि पौधा लाग जाए है तो ओकर में माइंद देख बहुत जरूरी है। तो माइंद और उर्वरक कतना कतना देख है जेके ध्यान से सुनो। 20 से 25 टन गोबर कर माइंद, 100 kilogram urea, 250 gram single super phosphate और 60 किलोग्राम पोटास प्रति हेक्टर। अब पटायक भी है तो इके शुरू शुरू में 7 से 8 दिन में और बड़ हो जाए तो 30 दिन कर भीतरे पटाते रहो। अब इके तोड़ेक है और कोड़ेक है। पौधा लागे कर 12 से 18 महीना कर बादे इके तोड़ेक चाहिए। इके तोड़ ले ही रोरे तो अब एहो जाने बहुत जरूरी है कि इकर कौन भाग उपयोग होल, कौन बीमारी में उपयोग होल। तो इकर उपयोग के ध्यान से सुनो। आँख लगिन ई बहुत हितकर है, शुक्रवर्धक है, डायबिटीज माने कि जे मन के मीठा बीमारी शुगर कर बीमारी हो जाए उकर नियंत्रण इकर से बहुत बढ़िया होल। बलवर्धक टॉनिक इकर से बनेल। ल्यूकोरिया, एनीमिया, यदि भूख नहीं लागत है तो उसन में इकर दवाई बहुत काम करेल। यदि पाचन कर क्रिया रोरे कर खराब है, कोनो चीज के पचाए में मुश्किल होते तो पाचन के सुधराए देल। मानसिक तनाव, यदि मानसिक तनाव है रोरे के तो ओकर से मुक्ति दे और छुआर माय कर दूध के बढ़ाए के लगिन ई बहुत हितकर है। तो देखो भाई, इतना इतना एकर उपयोग है। इके लगाए में ज़्यादा मेहनतो नखे करे और इकर से लाभो भेटाई। तो चलो रोरे हमरे सब मिल के औषधीय पौधा मन के लगाब।